Hello Friends, मैं Abhishek Joshi, electrical engineering Birla group of companies. दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे Phase Sequence के बारे में। आज मैं आपको बताऊंगा कि Electrical system में Phase Sequence का इंपॉर्टेंस क्या होता है, Phase Sequence का मतलब क्या होता है। इस RYB ये जो Phase Sequence हम हमेशा बोलते रहते हैं, इसका एक्चुअल सिग्निफिकेंस क्या है टेक्निकली इलेक्ट्रिकल के दुनिया में, ये आज मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में। तो दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। देखिए, कोई अगर आपसे ये पूछे कि थ्री Phase System में तीन फेज़ होते हैं जिन्हें हम आर, वाई और बी कहते हैं, तो इन तीन फेज़ में से सबसे पहले कौन से फेज़ का वोल्टेज अपनी मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करेगा, ये आप कैसे एक्सप्लेन करेंगे, इसे आप कैसे डिफाइन करेंगे। तो देखिए, इसी को हम लोग Phase Sequence के पॉइंट ऑफ व्यू में डिफाइन करते हैं, इसी को हम लोग Phase Sequence के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्सप्लेन करते हैं। अगर मैं ये कहता हूँ कि थ्री Phase System में मेरा जो Phase Sequence है वो RYB है, तो इसका मतलब ये हुआ कि आर फेज़ का जो वोल्टेज है वो सबसे पहले अपनी पीक वैल्यू अचीव करता है, उसके बाद वाई फेज़ का वोल्टेज अपनी पीक वैल्यू अचीव करता है और फिर बी फेज़ का वोल्टेज अपनी पीक वैल्यू अचीव करता है। तो जिस सीक्वेंस में आपका जो वोल्टेज है वो अपनी मैक्सिमम वैल्यू अचीव कर रहा है, जिस ऑर्डर में ये काम हो रहा है, जिस क्रम में ये वोल्टेज अपनी मैक्सिमम वैल्यू अचीव कर रहे हैं, उन्हीं सीक्वेंस को हम लोग Phase Sequence कहते हैं। देखिए, अगर थ्री फेज बैलेंस सिस्टम की बात करें तो थ्री फेज बैलेंस सिस्टम में जो हमारे तीन फेज़ हैं RYB, इन तीनों ही फेज़ का जो वोल्टेज मैग्नीट्यूड है वो हमेशा सेम रहता है। Same amount of voltage magnitude तीनों फेज़ में आपको मिलेगा और ये जो तीनों फेज़ रहेंगे ये 120 डिग्री से अपार्ट रहेंगे। अगर हम अनबैलेंस सिस्टम की बात करें तो अनबैलेंस सिस्टम में वोल्टेज में भी आपको फ्लक्चुएशन देखने को मिल सकते हैं और करंट भी आपका अनबैलेंस रह सकता है, इसलिए उस सिस्टम को अनबैलेंस कहा गया है। पर अगर थ्री फेज बैलेंस सिस्टम की बात करें तो तीनों ही फेज़ का जो मैग्नीट्यूड है, जो वोल्टेज मैग्नीट्यूड है, वो हमेशा सेम रहेगा और वो तीनों ही फेज़ 120 डिग्री अपार्ट रहेंगे। तो दोस्तों, जब भी हम लोग ये कहते हैं कि हमारे सिस्टम का जो Phase Sequence है वो RYB है, तो इससे मतलब ये होता है कि हमारा ये जो Phase Sequence है ये क्लॉकवाइज सीक्वेंस है। इसे क्लॉकवाइज सीक्वेंस इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब भी आप किसी Motor को RYB इस ऑर्डर में आप उसका Phase Sequence अरेंज करेंगे तो वो Motor का जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है ये हमेशा क्लॉकवाइज होगा। अब आप RYB करें, YBR करें या फिर BRY करें, ये एक ही बात है। मेन चीज़ ये है कि अगर सबसे पहले आपका R phase maximum value achieve कर रहा है, फिर Y कर रहा है, फिर B कर रहा है, इस ऑर्डर में अगर आप चलते हैं तो इसे क्लॉकवाइज सीक्वेंस कहा जाएगा, इसे पॉजिटिव सीक्वेंस कहा जाएगा और आपके Motor का जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन होगा वो हमेशा क्लॉकवाइज होगा, वो हमेशा पॉजिटिव डायरेक्शन में होगा।
वैसे ही अगर आप Phase Sequence को रिवर्स कर दें, अगर आप इस ऑर्डर को कम्प्लीटली चेंज कर दें, तो आपके motor का जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है वो भी चेंज हो जाएगा। अब आपकी जो motor है वो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमने लगेगी। इसीलिए जब भी हम फेज़ को रिवर्स करते हैं, चाहे आप किसी भी दो फेज़ को आपस में इंटरचेंज कर दीजिए, जब भी आप फेज़ रिवर्सल करेंगे तो उसे एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन कहा जाएगा, उसे एंटी क्लॉकवाइज सीक्वेंस कहा जाएगा, क्योंकि इस जो आपने जो Phase Sequence अरेंज किया है इसमें अब जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन प्रोड्यूस हो रहा है ये एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है। अब दोस्तों बात ये भी आती है कि Phase Sequence चेंज करने से ऐसा क्या होता है कि motor का डायरेक्शन चेंज हो जाता है। तो देखिए, जब भी आप motor का Phase Sequence चेंज करते हैं तो motor के अंदर जो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है उस मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन ऑफ रोटेशन चेंज हो जाता है। जैसे अगर हम लोग थ्री फेज इंडक्शन Motor की बात करें तो अगर आपकी three phase induction motor clockwise direction में घूम रही है और अगर आपने Phase Sequence चेंज कर दिया तो जो Rotating magnetic field है उसका डायरेक्शन चेंज हो जाएगा, जिसके वजह से motor में जो टॉर्क प्रोड्यूस हो रहा है उस टॉर्क का डायरेक्शन भी चेंज होगा और आपकी motor का डायरेक्शन ऑफ रोटेशन भी चेंज हो जाएगा। तो Phase Sequence चेंज करने से टेक्निकली आप Rotating magnetic field का डायरेक्शन चेंज करते हैं, जिसके वजह से जिस डायरेक्शन में टॉर्क प्रोड्यूस होना था वो डायरेक्शन चेंज हो जाता है, जिससे आपके motor का जो रोटेशन है उसका डायरेक्शन भी कम्प्लीटली चेंज हो जाता है। अब दोस्तों बात आती है कि Phase Sequence को इंडस्ट्रीज़ में इतनी इंपॉर्टेंस क्यों दी जाती है। देखिए, जब भी आप दो या दो से ज़्यादा ट्रांसफार्मर्स को पैरेलल में कनेक्ट करते हैं तो उसमें एक क्राइटेरिया ये भी होता है कि उनका Phase Sequence सेम होना चाहिए। अगर दो ट्रांसफार्मर जो पैरेलल में कनेक्टेड है इनका अगर Phase Sequence सेम नहीं होगा तो आफ्टर ऑल वो शॉर्ट सर्किट होने वाला है, जिससे आपका पूरा सिस्टम ट्रिप हो सकता है। तो इसीलिए इंडस्ट्रीज़ में Phase Sequence meter यूज़ किए जाते हैं, जिससे हम दो ट्रांसफार्मर का या दो जनरेटर्स का या दो सिस्टम का जो पैरेलल में रन कर रहे हैं उनका Phase Sequence हम लोग देख सकते हैं कि उनका Phase Sequence सेम होना चाहिए। इसके अलावा जब भी आप motor का डायरेक्शन ट्रायल लेते हैं, मान लीजिए आपकी कोई motor जल गई है, अब आपने दूसरी motor इसमें रिप्लेस कर दी, तो जो दूसरी motor आप लगाए हैं उसमें कनेक्शन करने के बाद आप सबसे पहले डायरेक्शन ट्रायल लेते हैं और अगर डायरेक्शन आपका उल्टा मिलता है तो आप Phase Sequence को चेंज करके motor का डायरेक्शन चेंज करते हैं। तो इसीलिए अगर हम प्रैक्टिकल इंडस्ट्रियल वर्किंग की बात करें तो वहाँ पर Phase Sequence का सिग्निफिकेंस बहुत ज़्यादा है। इसीलिए Phase Sequence के बारे में एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी ज़रूरी है। तो दोस्तों ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं आपसे मिलता हूँ कल ऐसे एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। Good bye.